mahindra scorpio, चाहे यूपी हो, पंजाब हो या हरियाणा, कोई भी राज्य हो, पॉलिटिशियंस की पहली पसंद बनती है। और आखिर क्यों भारत के जितने भी नेता होते हैं वो स्कॉर्पियो को पसंद करते हैं? आज की वीडियो में दोस्तों मैं आपको इसके पीछे की पांच बड़े रीजंस बताऊंगा। Why Indian politicians loves Scorpio. तो आइए दोस्तों auto hub की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल में पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा वीडियो में आगे बढ़ने से पहले। नंबर फर्स्ट रीजन दोस्तों, ये है स्कॉर्पियो का अग्रेसिव लुक। नो डाउट दोस्तों, ब्लैक स्कॉर्पियो या फिर हो वाइट स्कॉर्पियो, कोई भी स्कॉर्पियो जब सड़क पे चलती है तो ऑटोमेटिकली आपके लिए रास्ता बनना शुरू हो जाते हैं। भारत के लोगों के मन में एक अवधारणा हो चुकी है कि अगर कोई बंदा स्कॉर्पियो चला रहा है तो उसके पास बहुत ज़्यादा पावर होगा, इसलिए कोई भी स्कॉर्पियो वालों से भिड़ना नहीं चाहता और ऑटोमेटिकली mahindra scorpio वाले को एक हॉर्न पर रास्ता खाली होता जाता है। तो जो पावर की प्रेजेंस होती है वो स्कॉर्पियो में डेफिनेटली आती है। और आपने अधिकतर बार देखा होगा जितने पावरफुल लोग होते हैं अक्सर स्कॉर्पियो में जाते हैं। और अगर आप खुद कभी स्कॉर्पियो चलाएगा, स्पेशली ब्लैक स्कॉर्पियो, एक हॉर्न पे आपका रास्ता खुद बनना शुरू हो जाता है। पहला रीज़न इसका एग्रेसिव लुक है। नंबर दूसरा, टॉर्क, पावर एंड परफॉर्मेंस। जय दोस्तों, mahindra scorpio अपने सेगमेंट की इकलौती ऐसी गाड़ी है जो कि रियर व्हील ड्राइविंग सिस्टम के साथ आती है। इसके वजह से दोस्तों इस गाड़ी का जो टॉर्क है वो बहुत ज़्यादा बेहद ही ज़बरदस्त होता है। और दोस्तों अक्सर नेता हो या कोई भी व्यक्ति, वो अक्सर उन लोगों को गांव के रास्तों से ज़्यादा जाना रहता है। और जब गांव के रास्ते आप जानते ही हो कितने अच्छे होते हैं, तो रियर व्हील ड्राइव होने के कारण इनकी गाड़ियां किसी भी रास्तों से बहुत आराम से के साथ निकल सकें, इसलिए स्कॉर्पियो को इतने लोग पसंद करते हैं। नंबर तीसरा, स्कॉर्पियो का हाई सीटिंग पोजीशन। जी हाँ दोस्तों, आप जब जानते हो जब आप किसी भी जगह ऊंचाई पे बैठते हो तो आपको पूरा व्यू आता है। आप स्विफ्ट में बैठे हुए हो, आपको सिर्फ रोड का फ्रंट दिखेगा, लेकिन जब आप स्कॉर्पियो में बैठे रहोगे तो आपको स्विफ्ट की छत दिखेगी। तो ये जो हाई ग्राउंड क्लियरेंस होती है, हाई सीटिंग पोजीशन होती है, ये नेताओं को बहुत ज़्यादा भाती है और एक कमांडिंग पोजीशन देता है स्कॉर्पियो, इसलिए लोग उसे पसंद करते हैं। नंबर फोर्थ दोस्तों, बजट प्रैक्टिकलिटी। जी हाँ दोस्तों, आप पूछोगे यार नेताओं के लिए बजट कहाँ मायने रखता है, वो तो कुछ भी खरीद सकते हैं। तो नहीं, ऐसी बात नहीं है दोस्तों। 50 लाख रुपए में एक फॉर्च्यूनर आती है, जबकि अगर वही नेता कोई स्कॉर्पियो खरीद जाता है तो उसी रेट में दो स्कॉर्पियो आ जाते हैं। आप बताइए, अगर कोई सिंगल फॉर्च्यूनर जाएगी और अगर या उसकी जगह दो ब्लैक स्कॉर्पियो जाएगी तो इसके दोनों में से कौन सी गाड़ी का ज़्यादा इंप्रेशन पड़ेगा? तो डेफिनेटली दो स्कॉर्पियो ज़्यादा प्रभावशाली होती है। और नेतागिरी इज इक्वल टू प्रभाव बनाना या फिर इंप्रेशन जमाना। तो यहाँ पे जो नेता लोग चाहते हैं कि अधिक से अधिक गाड़ी हमारे काफिले में शामिल हो सके, फॉर्च्यूनर एक ही रहेगी लेकिन स्कॉर्पियो दो तीन ये लोग खरीद लेते हैं ताकि इनकी रैली अच्छे से दिखे। तो एक बजट प्रैक्टिकलिटी भी बहुत बड़ा मैटर करती है।
नंबर फाइव दोस्तों, ये है इसका यूनिक लोडिंग प्रैक्टिकलिटी। जी हाँ दोस्तों, अब आपने कभी कोई भी इनोवा चलाया होगा, फॉर्च्यूनर चलाया होगा, ये भी गाड़ियाँ बहुत अच्छी होती हैं, लेकिन स्कॉर्पियो एक ऐसी गाड़ी है ना जिसकी लोडिंग कैपेसिटी बहुत ज़्यादा है। सर जब भी नेता जाते हैं तो आपने ये फ़ोटोज़ देखे होंगे जहाँ पर उनके बॉडीगार्ड्स स्कॉर्पियो के किनारे किनारे लद जाते हैं, या फिर कभी ये लोग छत पे चढ़ जाते हैं, या फिर कभी कोई बोनट बैठ जाता है। तो ये जो लोडिंग सहने की क्षमता होती है वो mahindra scorpio में बहुत बेहतर है और ऊपर से इसकी रफ एंड टफ डिज़ाइन ज़्यादा पसंद आती है। ये फैक्ट शायद आपको न समझ आ रहा हो तो आसान शब्दों में ये कहूँगा कि इस पर ज़्यादा से ज़्यादा लोग भर सकते हैं और एक साथ चल सकते हैं, जबकि अन्य गाड़ियाँ जो सेगमेंट में आती हैं वो सिर्फ अपने लग्जरीनेस के लिए जानी जाती है, लेकिन बोलेरो सॉरी स्कॉर्पियो अपने टफनेस के लिए जानी जाती है। यही थी दोस्तों पांच रीज़न आखिर क्यों भारत के नेता लोग स्कॉर्पियो को इतना पसंद करते हैं। आशा करूँगा वीडियो आपको पसंद आई auto hub की। अगर पसंद आई तो दोस्तों हमारे चैनल को करें सब्सक्राइब। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching.